नमस्कार, मैं हूँ ससी, संध्या समाचार में आपका स्वागत है, आए जहरखन के दिन भर की खबर जानते हैं इसमें सबसे परमुख खत्यानी जहर यात्रा के दूसरे चरन की सुरुवात करना है बता दे जामों कॉंग्रेस और आयस गड़ बंधन द्वारा चल रहे खत्यानी जहर यात्रा करने थी तो खुदमों की मंत्री हमाँ सुरेन कर रहे हैं जन्वरी माह में ही पार्टी के संगठन मजबूती के लिए जार्खन्ड कॉंग्रेस पार्टी हाँच से आथ जोड़ अभ्यान की सुरुवात भी करेगी वही जन्वरी माह में ही भाजपा के वरिष्ट नेता सकेंद्रे ग्रिय मंत्री अमित साहभी चाईबासा के दोरे पर रहेंगे बता दे खत्यानी जोहर यात्रा के दूसरे चन की सुरुवात अगामी 17 जन्वरी से होगी पहले चन की सुरुवात 8 दिसंवर को गढ़वा से हुई थी कलास में मोबाइल नहीं ले जा सकेंगे सिक्छक जारखन के सरकारी स्कूलों में सिक्छक अब कलास रूम में मोबाइल नहीं ले जा सकेंगे दरसल यह सिकाइत मीर रहे थी कि कलास रूम में सिक्षक पढ़ाने के बज़ाए मुबाइल फोन पर व्यास्ट रहते हैं इसके बाद सभी प्रिंस पुलों को यह निर्देश दे दिया गया है कि वे इस सिक्षक को का कलास रूम में पर वेश करने से पुर्व मोबाइल फोन अपने पास जमा कर लेंगे यह निर्णाय सचीव ने 29 दिसंबर को राज के परखण सिक्षा प्रसार पताधिकारियों यह चेत्र सिक्षा पताधिकारियों के साथ बैठक मिलिया बैठक में सरकारि स्कुलों की 10 दिसा सुधारने पर चर्चा हुई सिक्षा सचीव ने सिक्षकों को पढ़ाने को गंभीता से लेने का निर्देश दिया है राशनकाडधारकों को अब एक साल मिलेगा मुफ्त अनाज केंद्र सरकार ने नेशनल फूड सेक्यूरेटी एक्ट के लभारतियों को बड़ी राहत दी है अब राशनकाडधारकों को हर महीने सरकार की ओर से दिये जाने वाला अनाज मुफ्त मिलेगा सरकार एक साल तक प्रति ब्यक्ति 5 किलो अनाज गेहूं और चावल मिला कर मुफ्त उफलब्द कराएगी फिरी में अनाज बित्रन किया योजना दिसंबर 2023 तक लागू रहेगी जिससे PDS के तहत आने वाला भरतियों को फायदा होगा केंद्रे ने कुरोना के कारण प्रधानमंति गरीब करल्यान अन योजना को सुरुआत किया था इस योजना के तहत लावकों को फिरी में अनाज देने का प्रधान था अब इस योजना को बंद करने के बाद NFSA के तहत मिलेवाने अनाज को एक साल तक के लिए फिरी कर दिया गया है बतादे जनवरी से ये योजना लागू कर दी गई है IAS पूजा सिंगल को सुप्रीम कोट से मिली अंत्रिम जमानात सुप्रीम कोट ने मनी लॉंडरिंग और फरस्टा चार के आरोप में डिलंबीत IAS अधिकारी पूजा सिंगल को बड़ी रात दी है वहीं दिली NCR में ही रहने का निर्देश दिया है पूजा सिंगल की मुख्य जमानात याजका पर परवरतन निदेसाले को तीन सब्ता में जबाब देने की निर्देश दिये धन सोधन निरोधी चार्च एजनसी की ओर से पेस अतरिक्त सोलिस्टर जनरल एस वी राजु ने कहा है कि आजका में असुधिया है और उसमें कोई दम नहीं है ब्रेन मलेरिया से जुझ रहे जगुआर जवान की भेलूर ले जाने की करम में मौत ज़्यारखन जगुआर में करेयरत अमित कुमार 44 वरषिये की मौत मंगल वार को भेलूर ले जाने के करम में हो गई है अमित कुमार चाईबा सा अभ्यान में गए थे इसी बीच जंगलों में रहने के दोरान उन्हें ब्रेन मलेरिया हो गया था उसके बाद उन्हें Health Point Hospital रांची में भर्ती कराया गया था अमित कुमार कोडर्मा जिलाबल से जारकन जगवार में योगदान 2008 में दिये थे सरकार की ओर से उनके अस्रितों को लगभग 29,29,464 रुपे दिये जाएंगे अमित की मौत से पतनी बनिता देवी सहित परिजनों का रो रोकर बुरा हाल है रांची सदर अस्पताल में इलाज के लिए लगेंगे पैसा सदर अस्पताल में इलाज कराना और पैथोलोजी जाच कराना जल्द ही मांगा हो जाएगा अस्पताल परवंधन ने रेट रिवाइज से जुड़ा आदेस दो जनवरी को जारी कर दिया है पहली बार मरीजों के लिए सिंगल रूम की बेवस्ता की गई है जिसके लिए उनसे एक है रूपे चार्ज वसुला जाएगा पहले डवल रूम सेरिंग के लिए 300 रूपे चार्ज किया जाता था अब उन्हें इसके लिए 500 रूपे देने होंगे जारी आदेस के तहट नई दर 5 जनवरी से लागू होनी है हलाकि पोर्टल पर अपलोड होने में लगने वाले बिलम के चलते इसमें 1-2 दिन की देरी हो सकती है NIC के नोडल पता दिकाईने नए रेट चार्ज को यह होस्पीटल पोर्टल पर अपलोड करने समधी प्रस्ताव को कलाउड सिस्टम पर अपलोड करने के लिए भेज दिया है जारखन में पेज लियों स्वस्ता विभाग की 14 जोजनाय लटकी रेलेवे, NHI1 और RCD विभाग की ओर से NOC नहीं मिलने के कारण पेज लियों स्वस्ता विभाग की 14 जोजनाय लटक गई है इन जोजनाओं की लागत लगभग 1,055 को रुपए है विभाग ने NOC के लिए आवेदन भी दिया है लेकिन इस पर अब तक कोई नहीं नहीं हो पाया पेज जल विभाग की लंबित 14 में से 4 जोजनाय रेलेवे की ओर से NOC नहीं मिलने की वज़ाश से लटक गई इसमें चक्रधरपूर डिविजन की लुवा बासा रूलर पाइप वाटर सप्लाइस की मसामिल है जिसकी लागत लगभग 9,67 को रुपए है यह जोजना तीन वर्सों में फंसी होई है जारखन के सभी नीजी स्कूल की बसों का होगा रोड सेफ्टी ओडिट राइधानी राच्छी सहित पूरे राज जे के सभी नीजी स्कूलों में अपने यहां संचालित बसों का रोड सेफ्टी ओडिट कराना होगा मुखिसोची की निदेश पर परिवहन विभाग ने इस सबंद में आदेश जारी किया है इसमें कहा गया है कि भारत सरकार से सुची बद एजेंसी के माध्यम से नीजी स्कूलों को अपने यहां संचालित बसों का नीजी खर्च पर सुरक्चा ओडिट कराना होगा इसके बाद इसे समदीत रिपोर्ट इसकूली सिक्चायों सक्षटा विभाग द्वारपरिवहन विभाग को अपलब्त कराया जाएगा जार्खन माधमिक सिक्छक संग का चुनाओ छो जनवरी को जारखन मादमिक सिक्छक संग के प्रखंड अस्तर ये संग अठनिक चुनाव को लेकर सुबुगाट तेज हो गई है अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, सचीव और कोसा अध्यक्ष के पद के लिए 6 जन्वरी को चुनाव होगा संग ने चुनाव के त्यारी सुरू कर दी गई है, वहीं दूसरी और विभीन पदों में अपनी किस्मत अजमाने को लेकर सिक्छक सिक्षिकाओं भी अपने अस्तर से त्यारी कर रहे हैं बतादे 6 जन्वरी को प्लस टू उच बिद्याले डोरंडा राज धन्वार में चुनाव होगा इसमें प्रकंड में अवस्थित सभी सरकारी एवं अल्फ संख्यक उच बिद्याले के सिक्षक एवं सिक्षकेतर मद्दान करेंगे साहब गंज जहाज हादसे में तीन हाईवा बरामात साहब गंज मनिहारी गंगा पुल निर्मान में लगी DBL कमपनी की साइट पर 30 दिसमबर को हुए जहाज हादसे के चोथे दिन सोमवार को गंगा में समाई तीन और हाईवा को रेस्क्यू वा गोता खोरो की टीम ने बाहर निकाला इसी तरह दो दिनों में चार हाईवा बाहर निकाले जा चुके हैं उस आज से में साथ एस्टोन लोडेड हाईवा व चालक सर्फुदीन गंगा नदी में गिर गए थे सो मारको कुलकाता से आई चार गोता खोरों की टीम और डीबिल कम्पनी की क्रेन से सुबा से सामत्यक रेस की ओप्रेशन चलाया गया है जैन समुदाय ने निकाली मौन रैली जारखन के गिरीडी जीले में इस्थित जैन तीर्थ अस्तल समेद सिखर जी को परेटन असल घोसित करने का विरोध बढ़ता ही जा रहा है रांची में भी जैन समाज ने मौन रैली निकाल कर इसका विरोध किया मौन्रेली अपर बजार इस्थित जैन मंदीर से जाकिल हुषेन पार्क इस्थित राजबों तक निकाली गई इसके बाद जैन समाज ने राजेपाल को ग्यापन सोपा दिगंबर जैन समाज के पुर्व मंत्री दिगंबर सेठी ने कहा है कि अंदोलन कई महीनों से चल रहा है जैन समाज के मांग है कि समेद सीखर तीफ्थ अस्थल को परेटन अस्थल ना बनाया जाए अगर सरकार उनकी मांगे पूरी नहीं करेगी तो जैन समाज का अंदोलन तेज होगा जे भी भी एनल ने बनाये रिकोर्ड 510 क्लोर रुपए राजस्व संग्रहन बिजली छेतर के दो IAS अपसरों की सकती का रंग दिखने लगा है इनकी सकती का असर इससे समझा जा सकता है कि जार्खन गठन के बाद पहली बार जे भी भी एनल ने बिजली बील मद में दिसंबर माह में 510 क्लोर रुपए राजस्व का संग्रहन किया है दिसंबर माह में 400 क्लोर का लक्ष दिया गया था मगर लक्ष से भी अधिक 510 क्लोर रुपए का राजस्व संग्रहन करन के JVBNL ने record काईम किया है अगर इसी परकार से रायस्वसंग रहान होता रहा तो आने वाले दिनों में JVBNL अपने पैरों पर खड़ा हो सकता है बता दे JVBNL के इतने बड़े लक्ष को पाने में बिजली छेत्र के दो IAS अपसरों की भूमिका काफी अहम रही है धन्यवाद यदि आप चनल पनाए हो तो चनल को सब्सक्राइब कर वाल का बेल एकन दबाएए साथी साथ वीडियो के एक लाइक कर आपने दोस्तों के सेर करना पूले साथी साथ आप आमें कोमेंट बक्स में अपना फिड़वाइक अवसे दे थैंक्यू